हे गाइस, देखो बहुत सारे कंपनी जो होती है मार्केट में मोनोपोली होती है, या तो फिर मोनोपोली के साथ साथ मतलब बहुत सारे कंपनी मोट वाली होती है। मोट वाली का मतलब क्या होता है और मोनोपोली का मतलब क्या होता है, देखो मैं आपको बताता हूँ। मतलब पूरे सेक्टर में केवल एक ही कंपनी काम करता है, वो मोनोपोली होता है। और मोट बहुत सारे मोनोपोली ऐसी कंपनी होती हैं जो मतलब थर्टी परसेंट मोनोपोली होते हैं, या फिफ्टी परसेंट होते हैं, या फाइव परसेंट होते हैं। देखो ये परसेंटेज में भी होता है, क्योंकि मान लेते हैं एक कंपनी है, अब एक कंपनी के पास कुछ ऐसे प्रोडक्ट हैं जो यूनिक है, वो केवल उन्हीं के पास है, तो हम उसको भी मोनोपोली बोल सकते हैं। तो भाई पूरी कंपनी तो मोनोपोली नहीं हो ना, कंपनी मान लेते हैं कि दस प्रोडक्ट बेचती है तो उसमें से एक प्रोडक्ट है, तो बोल सकते हैं हाँ भाई ट्वेंटी परसेंट मोनोपोली है, इस तरीके से होता है। अब बहुत सारे कंपनी का मोट होता है। देखो जैसे मैं आपको बता दूँ कि बिस्किट आप लोगों ने देखा होगा, तो पार्ले जी, तो पार्ले जी भी बिस्किट बनाती है, है कि नहीं है? तो इससे होता क्या है कि भाई पार्ले जी का मतलब ऐसा नहीं है कि मतलब पार्ले जी लोग नहीं खाएंगे तो कुछ नहीं होगा, वो कोई और बिस्किट भी खा सकते हैं, लेकिन हाँ पूरे इंडिया में मतलब अगर किसी को पार्ले जी चाहिए तो भाई वो एक ही कंपनी बनाती है, है कि नहीं? तो ये क्या हो जाता है, ये मोट हो जाता है, ये मोट हो जाता है। अगर आपको टिकट बुक करना है तो क्या है कि आपको I R C T C के प्लेटफॉर्म से ही करना होगा, सेफ रहेगा, सिक्योर रहेगा, अच्छा रहेगा, मतलब वही एक प्लेटफॉर्म है, कोई अदर ऑप्शन है ही नहीं। अगर आपको रेलवे में टिकट बुक करना है और किसी तरीके से, तो ये चीज़ होती है। अगर बिस्किट खाना है तो और भी बहुत सारे बिस्किट हैं भाई, है कि नहीं? बहुत सारे वेराइटीज़ ऑफ बिस्किट आपको देखने को मिल जाएंगे। लेकिन वो क्या होता है कि सारी कंपनी के पास एक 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 अपना क्या ट्रेडमार्क है, मतलब उनके पास वो ऑनरशिप है भाई, कोई और दूसरे कंपनी जो है पार्ले जी जैसा टे, सेम टेस्ट या सेम पैकिंग करके वो आ, ये नहीं दे सकता, प्रोडक्ट मार्केट में नहीं दे सकता। वो उसको क्या बोलते हैं, मोट, वो उनके पास मोट है। इसी वजह से अब मैरिको के पास भी एक मोट है भाई। देखो मैरिको ऐसा नहीं है कि मतलब मैरिको के पास भी एक देखो प्रोडक्ट है, तो वो क्या है, उनके पास जो कंपनी है पैराशूट ऑयल, और तो वो क्या उनके पास एक मोट है। ज़रूरी नहीं है कि आप पैराशूट ऑयल लगा के ही आप मतलब ज़िंदगी में ज़िंदा रह सकते हो, आप कोई और ऑयल भी लगा सकते हो, कोई और ऑयल भी आप खरीद सकते हो। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि पूरे इंडिया में अगर आपको पैराशूट चाहिए होगा तो वो मैरिको ही मिलेगा, तो उसको मोट बोलते हैं। ये तो आप लोगों को अच्छी तरीके से पता होगा, फिर भी मैंने आप लोगों का टू मिनट वेस्ट कर दिया। लेकिन आज मैं आपको एक छोटी कंपनी मोनोपोली टाइप का बताने वाला हूँ, जो मतलब अपने सेक्टर में केवल एक ही कंपनी है जो काम कर रहा है, बहुत छोटी है, तो मैं आपको बोलूँगा सोच समझ के आगे बढ़िएगा, लेकिन फिर भी एक बार जान लेने में क्या है। पहले कंपनी के बारे में जान ले, कंपनी क्या प्रोडक्ट बनाती है। किचन सिंक्स वगैरह हो जाते हैं, बाथ प्रोडक्ट वगैरह हो जाते हैं, और किचन अप्लायंस वगैरह हो जाते हैं। मतलब किचन में ये सारी जो चीज़ें यूज़ होते हैं ना, ये सब बनाता है कंपनी। और, और आपको नीचे में देखने को मिल जाएगा, देख सकते हो। तो ये जो चीज़ें होती हैं ना आजकल के डेट में, मतलब लोग जब अपना नया नया घर बनाते हैं तो सभी लोग लगाते हैं, या फिर आपको रेस्टोरेंट में बड़े बड़े जो होटल्स वगैरह आपको देखने को मिल जाएगा, या होटल्स हो जाएगा, हॉस्पिटैलिटी हो जाएगा, या कहीं भी मतलब बड़े बड़े जगहों में ये आपको देखने को मिल जाएगा कंपलसरी है करके। आजकल के डेट में तो मैं आपको बताऊंगा कि छोटे-छोटे घरों में भी मतलब जब लोग अपना घर बनाते हैं तो ये नए नए फैसिलिटी टाइप के ये अपना जो है किचन में जो ये सारे प्रोडक्ट वगैरह होते हैं, ये लोग आजकल लगाना स्टार्ट कर दिए हैं। कंपनी अपना डेटा बता रही है, क्वाट यहाँ जो देख सकते हो सिंक कैपेसिटी आपको बताया जा रहा है जो सात लाख से भी ज़्यादा है, देख लीजिए। तो ये कंपनी जो है बहुत बड़े लेवल पे काम करते हैं। उसके साथ साथ स्टीलनेस, स्टील सिंक आपको बताया जा रहा है। अब भाई ये स्टीलनेस क्या होता है, देखो मैं आपको समझा देता हूँ। एक स्टील होता है और एक स्टीलनेस होता है। देखो होता मतलब स्टील टाइप का ही होता है, मतलब वो थोड़ा अलग होता है। होता क्या है कि देखो स्टील का जो प्रोडक्ट होता है ना, उसको अगर बार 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 अगर आप पानी डालते हो ना, बार बार पानी डालने से क्या होता है, वो ख़राब हो जाता है, ख़राब हो जाता है। लेकिन जो स्टीलनेस होता है ना भाई, मतलब उसमें कितना भी पानी डाल लो, कितना भी, मतलब मैं आपको बता दूँ, वो जंग नहीं लगता है, उसमें कुछ भी कर लो वो ख़राब नहीं होता, मतलब, मतलब लॉन्ग टर्म के लिए होता है, मतलब बहुत ज़्यादा मजबूत होता है और मतलब टिकाऊ होता है, इतना आप समझ लो। तो इस वजह से ये स्टीलनेस जो प्रोडक्ट होता है ना, वो भी कंपनी बना लेती है। अप्लायंस वगैरह आपको बताया ज़रा, जो सेवन थाउजेंड है, कंपनी बता रही है कि कितने कंट्री में है, 55 प्लस आपको देखने को मिल जाएगा। मतलब कंपनी के पास डिस्ट्रीब्यूटर कितने हैं या डीलर्स कितने हैं, ये, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको कंपनी बता रही है। ग्लोबल लेवल में कंपनी काम करती है, जहाँ पर आप देख सकते हो पूरे वर्ल्ड में कंपनी काम करने की कोशिश कर रही है। मतलब कि देखो इंडिया के अंदर तो काम करती है कंपनी अच्छी तरीके से, लेकिन इंडिया के बाहर भी बड़े लेवल पर काम कर रही है कंपनी। ये, ये जो लाल कलर में आपको दिख रहा है ना, ये, ये तो ये क्या है कि यहाँ ग्लोबल कहाँ कहाँ इनके पास ऑफिस है। ये जो रेड कलर में दिख रहा है ये इनके ऑफिस है, जो कि भारत देश में भी है, देखिएगा। तो ये इनके ऑफिस है। और ये जो येलो कलर का आपको दिख रहा है ना, जो बहुत सारे हैं, इनका सेल्स नेटवर्क है। तो इतना बड़ा नेटवर्क है, देख लीजिए हमारा भारत देश यहाँ पर है। अब देख सकते हो कहाँ कहाँ तक ये अपना प्रोडक्ट बेचने के लिए जा रहे हैं। देख लीजिए भारत से कितने दूर जाकर ये अपना प्रोडक्ट बेच रहे हैं, देख लीजिए ये है कि नहीं है, बड़े बड़े मतलब दूर दूर तक ये अपना प्रोडक्ट बेचने जा रहे हैं पूरे ग्लोबल लेवल में, इंटरनेशनल Market को ये कैप्चर करने की कोशिश कर रहे हैं और हर साल ये अपनी कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं। मोर देन 55 कंट्रीज, मतलब एक्सपोर्ट करने पे मतलब बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं, बहुत ही ज़्यादा। और जितना ज़्यादा एक्सपोर्ट करेगी कंपनी, समझो कि उतना ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इंडिया के अंदर जो कंपनी काम कर रही है वो तो ठीक है, मतलब उनके पास एक मतलब जो ज्योग्राफिकल बाउंड्री है वो लिमिटेड है। अगर इंडिया के बाहर जाके अगर काम करते हैं तो उनका मतलब जो बाउंड्री है और बड़ा हो जाता है। इंटरनेशनल Market में एक बार अपना प्रोडक्ट बेच कर देखो, जब देखो आपको क्या होता है ना कि आप कोई भी ऐसा प्रोडक्ट है चाइना में ले जाकर बेच दो इंडिया से, बहुत कम है कि आप वहाँ पर बेच पाओगे, नहीं बेच पाओगे। आप देख सकते हो रतन टाटा है जो अपना कार वहाँ पर बेच देते हैं, लेकिन क्या सब लोग बेचते हैं? नहीं बेच पाते हैं। तो कुछ ऐसा ही प्रोडक्ट आपको बनाना पड़ेगा जो मतलब बहुत ही यूनिक हो, अलग हो, नीड हो उस चीज़ का। चाइना हर चीज़ बना देता है, तो उससे क्या होता है कि मतलब ये केवल चाइना ही नहीं है, कुछ अम, कुछ ऐसे प्रोडक्ट है जो अमेरिका में, यूके में, ब्रिटेन में, ब्राज़ील में, इसराइल में, मतलब आप देख लीजिए कितनी इसराइल देखिए कितना पावरफुल देश है। तो ये क्या है कि ऐसे प्रोडक्ट बनाओ जो सबको चाहिए होगा, और अगर उनके दिमाग में वो प्रोडक्ट आए तो भाई मतलब समझो कि वह वही ब्रांड का नाम आना चाहिए करके। तो ये पूरे इंटरनेशनल Market में अगर अपना प्रोडक्ट बेच रहा है तो आज नहीं तो कल मुझे लगता है ये कंपनी बहुत ऊंचाइयों पर जाएगी।
जो किचन वगैरह होता है, चिमनी वगैरह होता है, उसके लिए भी कंपनी काम करती है। कंपनी का देख लीजिए रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन ई बीट आपको दिख रहा होगा 2016-17 से 2020-21 तक इंक्रीज़ हुआ है कि नहीं हुआ है। उसके साथ साथ ई बीटा इंक्रीज़ हुआ है कि नहीं हुआ है, यहाँ पर देख सकते हो। पी बी टी आपको बताया जा रहा है, वो भी देख लीजिए इंक्रीज़ हुआ। पैट आप देख लीजिए प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, तो ये भी इंक्रीज़ हो रहा है। हर चीज़ों में मतलब कंपनी में आपको काफ़ी बड़ा जो है जंप देखने को मिल रहा है। तो मुझे लगता है कि आपको लंबे समय के लिए सोचना चाहिए। बाकी अगर आप देखोगे जहाँ पर इकोनॉमिकल एरिया बहुत अच्छा है, तो ये सारे प्रोडक्ट वो हंड्रेड परसेंट यूज़ करते ही करते हैं। जैसे I S C T C, यहाँ पर आप देखिएगा तो अब इसके भाई इनके जितने कॉम्पिटिटर हैं तो यहाँ पर आपको पता चलता है कि भाई यहाँ पर तो केवल I R C T C ही है और कोई आजू बाजू है ही नहीं, केवल एक ही है, है कि नहीं है। अब देखेंगे जैसे आप विप्रो सर्च मारते हैं तो विप्रो सर्च मारने में क्या आता है, विप्रो सर्च कीजिएगा तो आप लोग अगर विप्रो सर्च करते हैं तो यहाँ पर देख लेते हैं कि बहुत सारे IT company आ जाती है, आ जाती है कि नहीं आ जाती है, क्योंकि बहुत बड़ी बड़ी और बहुत ज़्यादातर IT company है। तो ये क्या है, इनके सेक्टर में बहुत सारे कॉम्पिटिटर है, लेकिन ये कंपटीशन बहुत है। आप उसके साथ साथ देख लीजिए ये जो कंपनी मैं आपको दिखा रहा हूँ, कंपनी का नाम है Acrysil लिमिटेड। अब ये कंपनी के पास देख लीजिए तो ये कंपनी केवल एक ही है जो यहाँ पर काम कर रहा है। देख लीजिए आप खुद ही देख लीजिए, यहाँ पर केवल एक ही है ये कंपनी, सही है। पी आपको 26 दिख रहा है जो कि हमारे फेवर में कंपनी महँगा नहीं है। Market के 1882 है, वो भी अच्छा है। कंपनी आपको 0.34% का डिविडेंड प्रोवाइड करती है, एक्सेप्टेबल है, बहुत अच्छा है। Return on capital employed 27 है, मैं आपको बोलूँगा बहुत ज़्यादा है, मतलब बहुत ज़्यादा, उम्मीद से ज़्यादा कंपनी यहाँ पर निकाल के दे रही है। बाकी सारी चीज़ें तो आप देख सकते हो। डेट टू इक्विटी रेशियो आपको यहाँ पर आपको बताया जा रहा है जीरो पॉइंट फाइव फोर के आजू बाजू है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कितना है तो ट्वेंटी परसेंट है, बहुत बहुत अच्छा है भाई। सभी लोगों ने माल खरीद रखा है, प्रमोटर्स के पास भी है forty three forty four percent, foreign वाले के पास तो पहले ज़ीरो था, अब ये लोग खरीदना शुरू कर रहे हैं। डोमेस्टिक वालों के पास भी पहले वन परसेंट था, अभी देखिए सिक्स परसेंट के बाजू में। बाकी पब्लिक के पास फिफ्टी फोर परसेंट था, अब पब्लिक माल बेच रही है। अच्छी कंपनी है, बहुत बहुत ही ज़्यादा अच्छी कंपनी लगी है मुझे। आप एक बार अपनी नज़रों से देख लीजिए। हालांकि आज के रेट में भी जब Market ओपन हुआ था लास्ट वर्किंग डे में तो बाज़ार में ये स्टॉक गिर ही रहा था, लेकिन मेरे हिसाब से लग रहा है ये स्टॉक बहुत ही अच्छा है और फ्यूचर में आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट भी निकाल के देगा। एक दिन ऐसा टाइम आएगा जहाँ पर ये स्टॉक्स में बहुत बड़ी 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 मतलब एक रैली देखने को मिलेगी, बहुत तेज़ भागना स्टार्ट करेगा, फिर लोगों का ध्यान आएगा, अच्छा ये स्टॉक भी ऐसा है करके, तब लोग ध्यान देंगे। गिरते बाजार में तो वीडियो बनाया ही जाता है, लेकिन फ़र्क इतना ही है कि लोग भागते बाजार में ध्यान देते हैं, गिरते हुए चीज़ों पर कोई भी ध्यान नहीं देता। और बहुत अच्छा है, मैं आपको बता दूं, पूरे यूट्यूब चैनल में ऐसा स्टॉक्स कोई नहीं बताएगा, सब लोग वही घिसा पिटा, मतलब मैं आपको बता दूंगा जो ऑलरेडी Market में चल रहे हैं बड़े-बड़े, उन्हीं के बारे में आपको बातचीत करते हुए नजर आ जाएंगे। कुछ ऐसे स्टॉक्स बताओ जो फ्यूचर का मल्टी बगर बनने वाले हों, बने नहीं है, ऐसी चीज़ें यहाँ पर मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। और जितने लोग नॉलेजेबल पेड पोर्टफोलियो लेते हैं उनको भी ऐसी ऐसी चीज़ें ही मैं बताकर देता हूँ। लेकिन क्या होता है कि अब तो बंद हो गया है, क्योंकि बहुत जो अपॉर्चुनिटी था वो चला गया, इस वजह से अब बंद कर दिया गया है पोर्टफोलियो। कभी भविष्य में फिर अगर कोई मौका में आता है तो बोला जाएगा। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।